Hello dear students, welcome to our channel Educational Goal. और आज के इस वीडियो से हम Class 12th जो एमपी बोर्ड के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए question answer की सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं। और यहाँ पर हम फर्स्ट पोएम आपकी जो flamingo टेक्स्ट बुक है mymotheratsixtysix, इसी से इस, अ, question answer की सीरीज को स्टार्ट करने जा रहे हैं। और इस पोएम की जो लेखिका है, राइटर है, वो कौन है? कमला दास। ठीक है, तो देखिए आपको पोएम में याद ही है कि क्या हो रहा है कि कमला दास अपनी माता के साथ, अ, एक कार में बैठ कर के कोचिन एयरपोर्ट जा रही है और उनकी माताजी उनको छोड़ने आई है। तो उनकी माताजी की उम्र ज़्यादा है, 66 साल है, और इस उम्र को देखते हुए कमला दास को अपनी माताजी की चिंता हो रही है कि अगली बार वो अपनी माताजी को देख पाएगी या नहीं देख पाएगी। उससे जुड़े हुए सारे क्वेश्चन हैं, question answer भी अगर आप याद कर लेंगे तो आपको ये पूरे जो पोएम है समझ में आ जाएगी। तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, What is the kind of pain and ache that the poet feels, कि किस प्रकार का दर्द कवयित्री अनुभव करती है। चूंकि इसमें कमला दास कवयित्री, इसलिए मैं कवयित्री बोल रहा हूँ, हालांकि पोएट का मतलब कवि होता है। तो हम कह रहे हैं कि किस प्रकार का दर्द कमला दास या कवयित्री महसूस करती है। तो देखिए, When the poet sees the pale and corpse like face of her mother, कि जब कवयित्री, अ, अपनी माता का चेहरा जो कि बिल्कुल किसके समान लग रहा है, लाश के समान, कॉर्प्स लाइक, पेल, बिल्कुल पीला पड़ गया है, उस चेहरे को देखती है, her old familiar pain are the ache returns, उनका वही चिर परिचित पुराना दर्द वापस आ जाता है। दर्द क्या है? She feels that she might lose her mother, वो अनुभव करती है, अ, वो महसूस करती है कि वो अपनी माताजी को एक दिन खो देगी या खो सकती है। She has an ache inside her heart that she might not be able to see her mother again. उनको, उनके हृदय में इस बात का दर्द है कि वो आगे से, अ, अब अपनी माताजी को देख नहीं पाएगी। She might not be able, क्योंकि वो जा रही है कोचिन एयरपोर्ट और जब आएगी तो हो सकता है वो अपनी माताजी को ना देख पाए, इसलिए उनको ये डर बना रहता है क्योंकि उनकी माताजी की उम्र ज़्यादा है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। Why are the young trees described sprinting, कि जो, जो पेड़ हैं, रास्ते में जो पेड़ निकल रहे हैं जब वो कार में बैठ के जा रही थी, तो उन पेड़ों को स्प्रिंटिंग क्यों कहा गया है, उनको स्क्रीन स्प्रिंटिंग डिस्क्राइब क्यों किया गया है पोएम में। तो देखिए, The poet is driving to the Cochin airport. कवयित्री कहाँ जा रही है? कोचिन एयरपोर्ट जा रही है। When she looks outside, जब वो बाहर देखती है, the young trees seems to be walking past them. जो वो छोटे छोटे जो पेड़ हैं या यंग युवा जो पेड़ हैं वो, अ, पीछे की तरफ भागते हुए प्रतीत होते हैं, क्योंकि कार आगे जा रही है तो आपको पता है कि पेड़ आपको पीछे हुए भागते हुए देखेंगे। With the speed of the car they seem to be running fast और स्प्रिंटिंग। तो कार की स्पीड से वो कैसे प्रतीत होते हैं? भागते हुए प्रतीत होते हैं या फिर स्प्रिंटिंग लगते हैं। स्प्रिंटिंग का मतलब वही होता है तेज दौड़ते हुए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, why has the mother been compared to the late winter's moon? कि जो माता जी है उनकी तुलना शीत ऋतु के चंद्रमा से क्यों की गई है? तो देखिए क्या है इसका उत्तर। When, uh, the poet's mother is sixty six years old, कि कवयित्री की जो माता जी है उनकी उम्र छियासठ साल है। Her shrunken ashen face resembles a corpse, और उनका सिकुड़ा हुआ चेहरा जो है वो किससे मिलता हुआ प्रतीत होता है, जैसे कि लाश हो गया है, मतलब वो बिल्कुल मृत के समान दिखाई देती है उनकी माता जी। She has lost her shine and strength of youth, वो अपनी युवा अवस्था की चमक और शक्ति को खो चुकी है क्योंकि उनकी उम्र बहुत ज़्यादा है। Similarly the late winter's moon looks hazy and obscure, उसी प्रकार जो शीत ऋतु का जो चंद्रमा होता है वो भी धुंधला और अस्पष्ट दिखाई देता है। It too lacks shine and strength, और उसमें भी चमक और शक्ति की कमी होती है। So the comparison is quite natural and appropriate, इसलिए जो तुलना है ना चंद्रमा से जो की गई है, शीत ऋतु के चंद्रमा से जो की गई है, वो बिल्कुल सही और स्वाभाविक लगती है। अगला क्वेश्चन है, what do the parting words of the poet and her smile signify? कि जो विदाई जो शब्द हैं, पार्टिंग वर्ड्स मतलब जब आ, उनकी माताजी कमला दास को एयरपोर्ट पर छोड़ने पहुंच गई, तब उन्होंने जो पोएट ने आखिरी बार जो शब्द कहे आ, उनकी माताजी से बिछड़ने से पहले, उन शब्द और जो कवयित्री की जो स्माइल है इससे क्या आ, संकेत मिलता है। तो देखिए, the parting words of the poet are see you soon amma. आखिरी शब्द मतलब अपने विदाई शब्द क्या थे कवयित्री के, कि फिर से मिलेंगे अम्मा। These word signify some sort of hope, और इन शब्दों से एक उम्मीद प्रतीत होती है, वो चाहती है कि वो उनकी अम्मा से फिर से मिलेगी। It shows some promise as well as expectation that she would see her mother again. इन शब्दों से प्रतीत होता है एक प्रॉमिस और एक उम्मीद कि वो अपनी माता को फिर से देख पाएगी। She might find her mother alive, और वो अपनी माता को अगली बार जीवित देख सकती है। इन शब्दों से यही प्रतीत होता है। किनसे? सी यू सून अम्मा। अब आगे कुछ और क्वेश्चन है। देखिए पहला है, where was the poet going and who was with her. कवयित्री कहाँ जा रही थी और उनके साथ कौन थी? तो कवयित्री आपको याद है कोचिन एयरपोर्ट जा रही थी। The poet was driving from her parents home to Cochin airport, कि अपने माता पिता के घर से कवयित्री कोचिन एयरपोर्ट जा रही थी। The poet's mother had come to see her off, और कवयित्री की माता उन्हें विदा करने आई थी। सी ऑफ मतलब विदा करना, ठीक है। She was sitting beside her, और वो उनके साइड में बैठी हुई थी कार में। She was dozing with her mouth open, और वो ऊँग रही थी, माता जी ऊँग रही थी और उनका मुंह खुला हुआ था, ठीक है। अगला है what was the poet's childhood fear. कवयित्री के बचपन का डर क्या था, ठीक है। तो देखिए the poet's childhood fear is that her mother would slowly grow old and eventually die. कवयित्री के बचपन का डर यह था कि उनकी माताजी धीरे धीरे बड़ी होगी और एक दिन मर जाएगी, eventually die. As she sees the visible signs of ageing on her mother's face, और जैसे ही वो ये सारे के सारे चिन्ह अपनी बढ़ती उम्र, अपनी माताजी की जो बढ़ती उम्र के चेहरे पर देखती है, the poet starts to feel this fear again, फिर से कवयित्री को वही डर अनुभव होता है, ठीक है। तो ये बचपन का डर है उनका। अगला है why does the poet see outside, what does she see happening outside, कि कवि बा-, कवयित्री बाहर क्यों देखती है और वो बाहर क्या होता हुआ देखती है, ठीक है। दो प्रश्न हैं। तो देखिए the poet started looking out of the window because she wanted to drive, drive away the pain and agony she was experiencing by looking at her aged mother. कि कवयित्री बाहर देखना, खिड़की के बाहर देखना स्टार्ट कर देती है, बाहर देखने लग जाती है, क्योंकि she wanted to drive away, वो दूर जाना चाहती है उस पेन से, उस दर्द से, उस व्यथा से। She was experience, experiencing by looking at her aged mother, जो अपनी माता की ज़्यादा उम्र को देखते हुए जो कवयित्री के मन में जो डर या फिर जो दर्द अनुभव हो रहा था, उस दर्द से दूर जाने के लिए कवयित्री कहाँ देखने लग जाती है, फिर वो कार से बाहर देखने लग जाती है।
शी लुक्ड आउटसाइड, वो बाहर, उस कवयित्री ने देखा, at the world which was full of life and activity. वो बाहर वो देखती है तो बाहर का जो नज़ारा है वो बहुत ही अच्छा है, फुल ऑफ लाइफ है और ऐसा लग रहा है कि कुछ गतिविधि, जैसे उनकी माँ बड़ी शांत है लेकिन बाहर तो बहुत सारी हलचल हो रही है। She saw young trees running past her, वो देखती है कि जो पेड़ हैं वो बहुत तेज़ी से पीछे जा रहे हैं। And the merry children sprinting out of their homes to play, और जो छोटे छोटे बच्चे हैं वो अपने घरों से बाहर निकल कर खेलने के लिए दौड़ लगा रहे हैं। ठीक है, तो बाहर देखती है कि बाहर की जो लाइफ है, कार के बाहर जो चल रहा है बहुत ही एनर्जेटिक है और उनकी माँ को देख करके उन्हें उनका जो बचपन का डर है वो याद आता है, इसलिए वो बाहर देखने लग जाती है। तो ये इतने क्वेश्चन इस पार्ट में, इस पोएम में इंपॉर्टेंट हैं। तो जो भी चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी इस वीडियो को शेयर करना है। Thanks for watching this video.